गोबिन्द नगर चाराजा की अस्थापना 56 वर्स पहले गोबिन्द नगर के नागरिकों द्वारा शुरू की गई थी बर्तमान अध्यक्ष सवरव सावे बताते हैं कि इस वर्स में गोबिन्द नगर के राजा को महराज छत्रपती सिवाजी महराज के रायगड किला का लुग दिया गया है इस किला की यहाँ पर ज्छाकी सुन्दर रुप से बनाई जा रही है यहाँ पर रायगड किला की जाकी बनाने का कार बड़े जोर सोर से कारीगरो द्वारा किया जा रहा है हर वर्स यह मंडल कुछ नया लुक देकर अपने राजा की अस्तापना करता है समाज सेवक राम्यादो का कहना है कि गोविंद नगर के राजा को लोग इच्छा पूर्ती राजा के रूप में भी मानते हैं यहाँ पर जो लोग भी आकर दर्सन और पूजा करने के बाद जो मन्नते मांगते हैं स्री गणेश जी उनकी मन्नतों को पूरा करते हैं इसलिए लोग गोविंद नगर के राजा को इच्छा पूर्ती राजा के रूप में मानते हैं आई आपको हम सुनाते हैं मंडल के अध्यक्ष सौरव सावे और समाज सेवक राम्यादो का इस संबन्द में और क्या कुछ कहना है माँचा नाओ सावर प्रदीप सावे है मी या मंडलाचा अध्यक्ष है आमचा मंडलाचा नाओ गोविंद नगर सारवजी ने गणे सुथ्चो मंडल है ही आमची 56 वर्षाचा परंपर आहे यंदा आमी या माराश्टा चा आरद्य देवत मंड़े शिवचात्रपती महराज हैना मानवंद ना मुनुन दैसर आने कांदुली कराना नमर विननती करतों कि तैनी आपला या गोविंद नगर चा राजा ची दरशना ले आवो आनि य हमारी कोशिश तो हमेशा रहती कि कुछ ना कुछ अलग अलग ट्राय करते रहे पिछले साल हम लोग ने यहां के बहुत प्रसिद्ध नेपत्यकार किया था और यह साल हम लोग आपने जो आर्ट डिरेक्टर है कौसूप साडूं के उनकी माध्यम से हम लोग राइगड किल् हम लोग हर साल मनलब 55 साल की परंपरा है कि हम लोग हर तरह के सांस्कूरतिक कारेकरम करते हैं जिसमें फैंसी ड्रेस हो ड्रॉइंग कॉंपोडिशन हो डांसिंग हो स्पोर्स के अक्टिविटीज हो और अपने बलड कैम भी एक हम लोग गई कुछ सालों से करते आया है जहा है कि मैं सवरोप सावे को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं और गोविन नगर सारजोनी गड़े सुसो मंडल जो है वो इच्छा पुर्ति जणे सुसो है क्योंकि मैं पिछले कई सालों से यहां पर आ रहा है और जो जो मनत मांगता हूं लगबग भगवान उसको पूरी अशिरवाद मिलेगा उसके बाद हमारे वप्पा यहां पर विराज में उनका अशिरवाद मिलेगा तो मैं चाहता हूं कि आपके चैनल के मादन सभी लोग यहां पर आए और इस राइगर के प्रतिमा को देखे और जो हमारा दोस्त है सौरोप सावे और उनकी पूरी टीम जो जो मेहनत किया है उनको आशिरवाद दें